नमस्कार दोस्तों, welcome to GK tricks. इस वीडियो में हम rpsc 1st grade exams के लिए जो हमारी पेपर फर्स्ट में हिस्ट्री वाली सीरीज चल रही थी, इसको हम आगे बढ़ाते हैं। इसमें हम गुप्तकालीन से संबंधित जो भी साहित्य रहा है वो हम सारा कवर करेंगे। इंपॉर्टेंट वीडियो है और गुप्त काल से संबंधित हमारा अंतिम वीडियो है। इसके बाद में हम आगे और देखेंगे जो भी होगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो Like Share जरूर करिएगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। निम्न में से कौन सा कालिदास का महाकाव्य है? मेघदूत, ऋतुसंहार, मालविका अग्निमित्र या फिर कुमार संभव। तो देखिए यहाँ पर तो करेक्ट आंसर होगा कालिदास के जो महाकाव्य है वो टोटल कितने हैं? दो है। और यहाँ पर एक दे रखा है जिसका नाम है कुमार संभव। और इसके अलावा एक और कौन सा महाकाव्य है? तो देखिए एक तो है कुमार संभव और एक है रघुवंश। तो इन दोनों के बारे में आप ध्यान रखिएगा। और दो खंड काव्य भी हैं। दो खंड काव्य कौन कौन से? मेघदूत और ऋतुसंहार। तो अगली स्लाइड में हम इन सभी को एक बार वापस देख लेते हैं। कालिदास के दो महाकाव्य हैं, रघुवंश और कुमार संभव। दो है खंड काव्य, मेघदूत और ऋतुसंहार। और तीन नाटक है, मालविका अग्निमित्र, विक्रमोर्वशीयम और अभिज्ञान शाकुंतलम। तो ये आप ध्यान रखिएगा, ये सभी जो है नाटक महाकाव्य ये सभी कालिदास के हैं। और देखिए यहाँ पर जो नीचे के दो नाटक हैं, विक्रमोर्वशीयम और अभिज्ञान शाकुंतलम, इनके कुछ यहाँ पर एक्स्ट्रा फैक्ट यहाँ पर दे रखे हैं। देखिए विक्रमोर्वशीयम, इसमें जो प्रमुख किरदार था पुरूरवा और उर्वशी का, तो इन दोनों का नाम आप ध्यान रखिएगा। इन दोनों की, इन दोनों से संबंधित ये पूरा नाटक है। और अभिज्ञान शाकुंतलम में दुष्यंत और शकुंतला पर ये इन दोनों किरदारों पर बनाया हुआ एक नाटक है कालिदास के द्वारा। तो आप ध्यान रखिएगा, जो अभिज्ञान शाकुंतलम है ये प्रथम भारतीय पुस्तक है जिसका यूरोपीय भाषाओं में अनुवाद हुआ था। तो ये भी फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। किरातार्जुनीयम पुस्तक के लेखक कौन है? माघ, दंडी, भारवी या फिर भास। देखिए यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, भारवी है किरातार्जुनीय पुस्तक के लेखक। ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो ये आप ध्यान रखिएगा। किस पुस्तक का लेखक दंडी है? दस कुमार चरित, कात्यादर्श, शिशुपाल वध या फिर एक और दो। तो देखिए इन दोनों पुस्तक के लेखक है दंडी, तो आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। शिशुपाल वध नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो आप सभी को पता होगा शिशुपाल वध पुस्तक के लेखक है कवि माघ। नेक्स्ट आगे चलते हैं। रावण वध नामक पुस्तक के लेखक कौन है? माघ, दंडी, वत्स भट्टी या फिर भास। तो इस पुस्तक के लेखक हैं Vats Bhatti. Option number third यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा।
वत्स के राजा उदयन व अवंती के राजा प्रगोत की बेटी वासवदत्ता की प्रेम कहानी कौन सी है? मृच्छकटिकम, स्वप्न वासवदत्ता, अमरकोश, पंचतंत्र। तो देखिए करेक्ट आंसर होगा वासवदत्ता, और यहाँ पर भी दे रखा है वासवदत्ता। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सेकंड, स्वप्न वासवदत्ता पुस्तक में वत्स के राजा उदयन और अवंती के राजा प्रगोत की बेटी वासवदत्ता की प्रेम कहानी उल्लेखित है, आप ध्यान रखिएगा। और इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो भास। तो ये आप ध्यान रखिएगा। और भास को माना जाता है कि ये भारत के प्रथम नाटककार, और जो स्वप्न वासवदत्ता है ये भारत का प्रथम नाटक है, तो आप ये ध्यान रखिएगा। चारुदत्त ब्राह्मण व्यापारी तथा बसंत सेना नामक वैश्य की प्रेम कहानी कौन सी है? तो देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, करेक्ट आंसर होगा हमारा यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट मृच्छकटिकम। ये प्रेम कहानी है चारुदत्त ब्राह्मण व्यापारी तथा वसंत सेना नामक एक वैश्या की, तो ये आप ध्यान रखिएगा। और इस पुस्तक में प्रथम भारतीय ऐसी पुस्तक है जिसमें जन सामान्य को क्या बनाया गया है? नायक बनाया गया है। इस पुस्तक के लेखक कौन है? क्षुद्रक, तो आप ये ध्यान रखिएगा। और मृच्छकटिकम का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो मिट्टी की खिलौना गाड़ी, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। नीतिसार नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा हमारा कामंदक है नीतिसार नामक पुस्तक के लेखक, तो फोर्थ नंबर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। और ये जो पुस्तक है ये चाणक्य की अर्थशास्त्र पर आधारित है। चाणक्य की जो पुस्तक है अर्थशास्त्र उस पर आधारित है नीतिसार। पंचतंत्र नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो आप सभी को पता होगा इस पुस्तक के लेखक है Vishnu Sharma. Third number option हमारा करेक्ट आंसर होगा। और इस पुस्तक का जो अरबी अनुवाद हुआ है तो अरबी अनुवाद में इसको क्या कहा गया? कलीला दमना, तो आप ध्यान रखिएगा, जो कि कूटनीतिक कहानियों से संबंधित है। और फारसी में भी पंचतंत्र का अनुवाद किया गया जिसका नाम रखा गया अनवर ए सुहेली, तो ये आप ध्यान रखिएगा। साथ में रामायण व महाभारत किस काल में लिखी गई? तो देखिए ये दोनों लिखी गई हैं गुप्त काल में, तो सेकंड नंबर ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर होगा। इनके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट पुस्तक है वो भी हम देख लेते हैं। अमरकोश जिसके लेखक है अमर सिंह, और ये एक संस्कृत व्याकरण से संबंधित पुस्तक है। चंद्रगोमिन, इनकी पुस्तक है चंद्र व्याकरण, ये भी संस्कृत व्याकरण से संबंधित है। और वात्स्यायन, इनकी पुस्तक का नाम है कामसूत्र।
अब हम रामायण और महाभारत से संबंधित जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो देख लेते हैं। जो रामायण ग्रंथ है इसमें पहले टोटल श्लोक थे 6000, वर्तमान में इसमें 24,000 से अधिक श्लोक हैं। इसे चतुर्विश सहस्त्र संहिता भी कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आप ध्यान रखिएगा। और ये 7 कांडों में विभाजित है रामायण। लेखक कौन है? वाल्मीकि। महाभारत में पहले कितने श्लोक थे? महाभारत में पहले श्लोक थे 8000, वर्तमान में 1 लाख से भी अधिक श्लोक है इसमें। और इसे शतसहस्त्र संहिता भी कहा जाता है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। महाभारत को टोटल 18 पर्वों में विभाजित किया गया है। इसके लेखक कौन है? वेद व्यास। और जो महाभारत का छठा पर्व है, 18 पर्व में से जो छठा पर्व है उसका नाम है भीष्म पर्व। और इसके भीष्म पर्व में श्रीमद् भागवत गीता का ज्ञान है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने लिखे हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आए तो Like Share जरूर करिएगा। अब देखिए मैं आपको कुछ और मैटर प्रोवाइड करना चाहता हूँ जो कि मेरे सेल्फ नोट्स हैं, तो वो भी हम साथ में देख लेते हैं। इनको भी आप यहाँ पर नोट डाउन कर लीजिएगा। तो यहाँ से हम कंटिन्यू करते हैं, ये नोट्स है हमारे। तो देखिए सबसे पहले हम आर्यभट्ट के बारे में देख लेते हैं। विज्ञान और प्रौद्योगिकी गुप्त काल के संबंध में आर्यभट्ट, तो आर्यभट्ट की पुस्तकें कौन कौन सी है ये आप ध्यान रखिएगा। आर्यभट्टियम, सूर्य सिद्धांतिका और 10 केतिका सूत्र इंपॉर्टेंट पुस्तकें हैं। आर्यभट्ट पहले व्यक्ति थे जिन्होंने अपने नाम से पुस्तक लिखी थी। आर्यभट्ट ने गणित और खगोल विज्ञान को अलग अलग किया था। तो ये फैक्ट आप इनके बारे में ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं आर्यभट्ट के द्वारा किन किन की खोज की गई है वो सारे मैंने यहाँ पर दे रखे हैं, तो इनके बारे में आप ध्यान रखिएगा। सूर्य सौरमंडल के केंद्र में है तथा पृथ्वी उसके चारों ओर चक्कर लगाती है। यानी सौरमंडल के केंद्र में सूर्य है और पृथ्वी जो है वो सूर्य के चक्कर लगाती है, ऐसा आर्यभट्ट के द्वारा बता दिया गया था। चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाती है, तो जो पृथ्वी है पृथ्वी के चारों ओर कौन चक्कर लगाता है? चंद्रमा। तथा सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होता है चंद्रमा। सूर्य ग्रहण तथा चंद्र ग्रहण के कारणों को बताया, पृथ्वी की त्रिज्या का मान बताया, पाई का मान बताया, त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र दिया और वृत्त की परिधि का सूत्र दिया। ये सभी आर्यभट्ट के द्वारा दिए गए हैं। इनके बारे में आप ध्यान रखिएगा, एग्जाम में कई बार पूछ चुके हैं ये। आगे देखते हैं वराहमिहिर, इनकी पुस्तकें कौन कौन सी है? पंच सिद्धांतिका, बृहत संहिता, बृहत जातक और लघु जातक। जो बृहत संहिता है इसमें जो उत्तरी राजस्थान में जो योद्धे थे उनके पतन की जानकारी हमें इस पुस्तक में मिलती है। वराहमिहिर ने आर्यभट्ट के सिद्धांतों का विरोध किया था। वराहमिहिर ज्योतिष पर अधिक बल देता है। इसने जन्म कुंडली बनाना प्रारंभ किया था। तो ये तीनों फैक्ट भी आप ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं आगे हैं ब्रह्मगुप्त, जो कि इनका संबंध हमारा राजस्थान से ही है, ब्रह्मगुप्त का भीनमाल से शायद। तो आप ये इनके बारे में हमने RBSE के पुस्तकों में भी पढ़ा है। जो फोर्थ नंबर पर है वो है भास्कर प्रथम। इन्होंने आर्यभट्ट के सिद्धांतों का समर्थन किया था। इनकी पुस्तकें कौन कौन सी हैं? तो इनकी पुस्तकें हैं बृहद भास्कर, लघु भास्कर, तो ये आप ध्यान रखिएगा। इनके अलावा भी यहाँ पर कुछ पुस्तकें दे रखी है जो कि RBSE की पुस्तकों में दे रखी है, मैंने यहाँ पर साइड में लिख ली थी। क्षेमेंद्र की पुस्तक है वृहत कथा मंजरी, सोमदेव की पुस्तक है कथा चरित सागर, गुणाढ्य की पुस्तक है कथा मंजरी, वाक्पति की पुस्तक है गौड़वहो, पद्मगुप्त की है नवसहसांक चरित और वल्लाल की है भोज चरित्र। तो इन सभी के बारे में आप ध्यान रखिएगा। आगे है वाग्भट्ट, इनकी पुस्तक का नाम है अष्टांग हृदय। आगे है पाल काव्य, इनकी पुस्तक का नाम है हस्ती आयुर्वेद, यानी हस्ती प्लस आयुर्वेद। इस पुस्तक में हाथियों की चिकित्सा के बारे में वर्णन है। आगे भास्कर द्वितीय, यह उत्तर गुप्तकालीन गणितज्ञ थे। इनकी पुस्तक का नाम है सिद्धांत शिरोमणि और इस पुस्तक के क्या है, चार भाग है। चार भाग कौन कौन से? बीज गणित, गणिताध्ययन, गोलाध्ययन और लीलावती। तो ये आप ध्यान रखिएगा। आगे है सुश्रुत, इनकी पुस्तक का नाम है सुश्रुत संहिता। सुश्रुत शल्य चिकित्सक थे, तो ये आप ध्यान रखिएगा। हमारे अंतिम यहाँ पर ये दे रखा है फैक्ट, नवनीतकम आयुर्वेद से संबंधित एक ग्रंथ है जिसका लेखक ज्ञात नहीं है। तो आप ये ध्यान रखिएगा फैक्ट कि जो नवनीतकम जो ग्रंथ है वो किस से संबंधित है, तो आयुर्वेद से संबंधित है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर वीडियो पसंद आया तो Like Share जरूर करना। और देखिए rpsc 1st grade exam के लिए जो हमने ये सीरीज चला रखी है इसको मैं अभी यहीं पर समाप्त कर रहा हूँ, क्योंकि कुछ अच्छा रेस्पॉन्स है नहीं और काफ़ी सारी मेहनत करने के बाद में भी हम वीडियो बनाते हैं, उसके बाद में भी आप इसको शेयर नहीं करते हैं। तो अब आगे हम देखेंगे, जब भी एग्ज़ाम वापस इसकी विज्ञप्ति आएगी उसके बाद में वापस देखेंगे, इस सीरीज को कंटिन्यू करेंगे। तो हमने दो को टॉपिक आपके कंप्लीट करवा दिए हैं, मौर्य से संबंधित और गुप्त काल से संबंधित। तो इस वीडियो में इतना ही है, धन्यवाद।